so hello everyone welcome back to my youtube channel so friends finally bccl ee वालो के लिए counseling date आ चुका है जो कि अभी देख सकते हैं कि bccl ee वालो के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि officially date आ चुका है bcc के official website पर 25-2022 को चलता हूं आपको मैं बता देता हूं कि कब से आपको college का choice feeling यानि college का preference देना है अब उसका last date कब तक है कितना सीटे हैं यह सब चीजे के बारे में आपको जनकारी देने वाला हूं तो फ्रेंस से दिया आपको इस चैनल पर पहले बार आएं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करे रहिए और वेल आइकोन घंटी प्रेस कर दिजिए ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट मिल सके और फ्रेंस जैसे हैं कॉंसलिंग स्टार्ट होता है तो मैं आपको बताऊंगा कि किस परकार आपको कॉलेज को च्वाइस फिलिंग करना है यानि कि आपको कॉंसलिंग करना है ताकि आपको अच्छे से अच्छे ब्रांच मिल सके और अच्छे कॉलेज मिल सके और फ्रेंस अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारा कॉंसलिंग और अच्छा से हो और college जो top colleges है और top branches है वो मिल सके तो आप लोग pad counseling group में join हो जाई है उसका link description में दे दिया हूँ और friends counseling यादी हमसे करवाते हैं तो आपको top college 100% मिलेगा और यहाँ पर देख सकते हैं BCCALE वैसे student जो BCCALE की exam दिया है और rank card आ चुका है तो यहाँ पर लिखा है और online counseling से संबंदित महत्पून ती थिया है यहाँ पर देख सकते हैं कि seatmatic posting on website website पर 25 आदो 22 को यह publish कर दिया गया है तो second video में आपको मैं बता दूँँगा कि कितना कौन-कौन से college में कितना seat है और कितना वहाँ पर branches में seat हैं और category बाई इसके video मैं second video में दे दूँँगा तो आप लोग channel subscribe कर रहिए अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं कि starting date कब है online registration of college का choice filling करने के लिए तो देख सकते हैं 29 यानि 29 अगस्त को आपको start हो जाएगा और last date online registration of college का choice filling allotment and locking के लिए यहाँ पर दिया हुआ है 39 यानि बहुत ही कम समय दिया गया है तो आप लोग किस पर का आपको counseling करना है इसके बारे में आपको जनकारे देता रहूंगा और अगर चाहते हैं कि अच्छे से counseling हो तो हमारे pet counseling group में join हो जाई है और यदि चाहते हैं कि counseling कराए तो आप contact कर सकते हैं यहाँ पर जो कि देख सकते हैं लिखा हुआ कि first round provisional seat allotment result publication date आपको 7-9 यानि कि 7 तारी को आपको first round गा कि कहां पर आपको college मिला है इसके बारे में जनकारे मिलियागा 7-9 2022 को downloading of allotment order भी कर सकते हैं 7-10 तो इसी time आपको जो कि जाक document verification कराना होता है यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि document verification and admission first round का 8 तारीक से लेके 10 तारीक तक आपको सितंबर तक आपको admission हो जाएगा first round गा second का यहाँ पर लिखा हुआ है कि second round provisional seat allotment result date यहाँ पर देख सकते हैं friends कि second round का आएगा 14-9 तारीक को यानि कि 14 स सितंबर को downloading of allotment order second round का 14-9 2022 से लेके 17-9 तक आप allotment letter को download कर सकते हैं और आपको document verification यानि कि जो भी college में जाना है उस college में आपको कौन को सा document लेके जाना है इसके बारे मैं आपको अगले वीडियो में बता दूँगा तो आप लोग चैनल सस्क्राइब कर ले रहे हैं कोई भी कॉमेंट कर सकते हैं मैं आपको reply दूँगा कि किस परका आपको करना है तो अगले वीडियो में पूरा मैं discuss करके मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको choice filling करना है इसके बारे में तो आप लोग चैनल सस्क्राइब कर ले रहे हैं तो चलते हैं अगले वीडियो के लिए वेट किये थाइंक यू सो मैच फ्रेंट्स